मध्य प्रदेश में बारिश के चलते पशुधन पर भी असर पड़ रहा है, जिससे किसानों की चिंताएं बढ़ गई हैं। पहली बारिश के साथ कई बीमारियां जैसे pneumonia, bronchitis, गलघोंटू, खुरपका, मुंहपका और फड़ सूजन जैसी समस्याएं बढ़ जाती हैं। इनसे बचाव के लिए Dr. Vipin Bihari Shukla ने बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियां बताई हैं जो पशुपालकों के लिए लाभकारी हैं। इससे घर बैठे ही आप पशु का उपचार कर सकते हैं।
सबसे पहला काम तो देखिए, बारिश आने के पूर्व कम से कम जेठ के महीने में, जेठ मतलब मई में ही आपको डिवर्मिंग करा के और उनको HS मतलब घटूदा, BQ मतलब चुर्रका, ये दोनों इंजेक्शन तो लगवा ही लेना चाहिए। और उसके बाद बारिश में 2 महीने जाते जाते, चूँकि वो इधर उधर चरने जाते हैं, नदी नालों का पानी पीते हैं, तो वर्म लोड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो डिवर्मिंग करा लेना चाहिए। और डिवर्मिंग की दवा कभी एक बार में पूरी नहीं हो, उसको 20 दिन बाद पुनः रिपीट करवाना। और तीसरा सबसे बड़ी समस्या इक्टोपैरासाइट्स की आती है, मक्खी, मच्छर, किरनी ये लगती है। तो गौशाला में प्रत्येक सप्ताह भूरा चूना भुरकने वाला पाउडर अनस्लेक्ड लाइन जो बुझा हुआ ना हो, उसका छिड़काव गौशाला में जरूर करें। गौशाला के गेट पर, चाहे गौशाला हो चाहे बकरी पालन हो, बकरी पालन वाले स्थान पर तो वहाँ कुदाल से गुड़ाई करके उसके बाद उसमें भी चूना छिड़क दें, तो उससे ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है। दूसरे जो बाहर से आने वाले कीटाणु है वो मर जाते हैं और ये सारी समस्या किरनी से भी काफ़ी नहीं जाती। और सबसे बड़ा काम डिवर्मिंग बहुत जरूरी है।